असम में मुसलिम युवकों को पीटा भीड ने जैश्री राम के नारे लगा कर घुमाया वीडियो इंटरनेट पर वाईरल असम के हाजों में एक दक्षिन पंती संगठन के खिलाव गुरुबार को मुसलिम युवकों के साथ मारपीट करने और जबरन जैश्री राम के नारे लगवाने और मारपीट का आरोप लगाता एक वीडियो वाइरल हो रहा है वीडियो में देखा जा सकता है एक भीड एक यूवक को घेरे खड़ी है जिसमें कुछ लोगों द्वारा कथित मुस्लिम यूवक को धमकाया जा रहा है टीवी नाइन से जुड़े पत्रकार महमूद उलहसान द्वारा दी गई जानकारी के मताबे कसम के हाजों में हिंदू जागरन मंच के कारिकरताओं ने कानून अपने हाथ में लिया और एक लड़का जिसका नाम मसूद अब्दुल्ला बताया जा रहा है उसको बाजार में घुमाया और कान पकड़ने के लिए मजबूर किया गया आरोफ है कि मसूद अब्दुल्ला को थपड मारे गए और जैशिरी राम के नारे भी लगवाए हिंदू जागरन मंच के कारेकरताओं का आरोफ है कि मसूद अब्दुल्ला ने अपने वाटसब स्टेटस पर पाकिस्तान जिन्दाबाद लिखा था जिस पर उसे माफी मांगने के लिए कहा गया था मसूद अब्दुल्ला ने अपने वाटसप स्टेटस पर ऐसा कुछ लिखा था या नहीं इसकी पुष्टी नहीं हो पाई है महीं वीडियो वाइरल होने के बाद यूजर्स की अलग-अलग प्रतिक्रिया देखने को मिल रही है एक ट्विटर यूजर ने लिखा बहुत सुंदर किया जो इसका इलाज कर दिया एक अन्य यूजर ने लिखा कानून अपना काम खुद करेगा कानून किसी को अपने हाथ में लेने की क्या जरूरत है क्या यही मोधी राज है जिसमें एक युवक की सरयाम कुछ लोगों द्वारा पिटाई की जा रही है एक ट्वीटर यूजर ने लिखा ये है इनका स्वतंत्रता दिवस इनकी अजादी को अभी 8 साल ही हुए है एक और ट्वीटर यूजर ने लिखा देखिए अजादी का जशन ऐसे मनाया जा रहा है आप इस पूरे मामले को कैसे देखते हैं हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताए हमारी चैनल को सबस्क्राइब करें बाल आइकन बटन जरूर प्रेस करें ताकि इस तरह की हर अपडेट जल से जल दाप तक पहुशती रहे